नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल NewsMarkets24 में। आज हम आपको चावल से जुडी बड़ी खबर के बारे में बताएंगे। सबसे पहले चावल का व्यापार कोटा मंजूर, अब अतिरिक्त 16 लाख टन का आयात आवंटित। इंडोनेशिया के किसान साथियों के लिए खुशखबरी की घड़ी आ गई है, क्योंकि सरकार ने 20 लाख टन चावल के व्यापार कोटा को मंजूरी दे दी है और अब अतिरिक्त 16 लाख टन चावल का आयात आवंटित किया है। इसका मुख्य कारण मानवीय आतंकवादी फैक्टर के रूप में अल नीनो जलवायु चक्र का उत्तर जगह पर असर है, जिससे धान के उत्पादन में कमी हो रही है। जनवरी से मार्च तिमाही में चावल के उत्पाद में गिरावट के संकेत मिल रहे हैं और इससे चावल के व्यापार को बढ़ावा मिल रहा है। सूत्रों के मुताबिक इंडोनेशिया के व्यापार मंत्रालय आयात परमिट जारी करने के लिए काम कर रहा है और इस आयात कोटा के अनुसार अतिरिक्त 16 लाख टन चावल आने की संभावना है। इसके बावजूद सरकार को घरेलू चावल उत्पादन में पिछले साल की तुलना में 28.20 लाख टन की गिरावट की आशंका है, जिसे मुख्य रूप से अल नीनो के चलते कहा जा रहा है। इस तथ्य ने भारत से नहीं बल्कि चीन से इंडोनेशिया की ओर ध्यान केंद्रित किया है, क्योंकि यहाँ कीमतों का अधिक समर्थन मिल रहा है और चावल की आपूर्ति में वृद्धि की जा रही है। इस बढ़ती चीनी रुचि के बावजूद इंडोनेशिया के बाजार में इंडोनेशियाई चावल की कीमत बढ़ गई है और सरकार द्वारा निर्धारित मूल्य स्तर से अधिक हो गई है। इससे सरकार को चिंता होने लगी है, क्योंकि इंडोनेशिया मुख्य रूप से थाईलैंड, वियतनाम, म्यांमार और कंबोडिया से चावल आयात करता है, लेकिन अब उसका लक्ष्य भारत से आयात बढ़ाने का है। इसके लिए सरकार ने बासमती के अलावा अन्य सफेद चावल का निर्यात कोटा भी जारी कर दिया है, जो इंडोनेशिया के बाजार में एक नए रुझान की शुरुआत को दरबार कर सकता है। पिछले साल भारत और इंडोनेशिया के बीच 10 लाख टन चावल के व्यापार की चर्चा हुई थी और इस बार ने एक नए युग की शुरुआत की है। इंडोनेशिया का लक्ष्य भारत से नहीं बल्कि इसे चीन के साथ संबंध बढ़ाने का है, जिससे उसे कीमतों में सुस्ती हो सकती है और बाजार में और बढ़ोतरी हो सकती है। इस स्थिति में भारत को भी चावल निर्यात में अधिक सतर्क रहने की जरूरत है, ताकि उसे अपने उत्पादकों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए उचित कदम उठाने का मौका मिल सके। समाप्त होते हुए हम देखते हैं कि इंडोनेशिया के साथ चावल व्यापार में भारत के लिए नई रूपरेखा खुल रही है।
सावधानी पूर्वक भारत को इस नए युग में उचित उत्तरदाता के रूप में सावधान रहना चाहिए ताकि इससे नए व्यापारिक अवसर उत्पन्न हो सके और उसकी आर्थिक विकास में मदद हो सके। आज की खबर में सिर्फ इतना ही। इसी तरह के न्यूज़ जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और NewsMarkets24 देखते रहें।